हलो आज है 16 अक्तूबर और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहें बैंक ओफ महराष्ट्रा के बारे में नतीजे आ चुके हैं इसके और वाकई में अच्छे आए हैं और आज भी अगर हम देखे तो स्मॉल कैप और मिट कैप ने काफी अच्छा परफॉर्म करा है बैंक ओफ महराष्ट्रा मिट कैप बैंक है यह और जहां तक बात करें जैसे ही रिजल्ट्स इनके आये थे एक स्पाइक इसना दिखाया था बाद में डिक्लाइन भी आया लेकिन फिर भी मारकट जब क्लोज हुआ तो तो टेर्ड पार्ष्ट्र की तीजी पर ये उनके दिखाया है डबल से भी जादा करके दिया है 150 पर्सन का ग्रोथ है बड़ी तीज़ी आई लंबे समय तक कंसोलिडेट किया और उसके बाद जून महिने के एंड में 27 रुपे से ऐसी रफ़तार बनी कि 50 रुपे के करीब पहुंच गया था यह तो बहुत बहतरीन तीज़ी किया सकती हो कि यहाँ पर पिछले तीन महिने में देखने को मिली है जुलाई, आउगस, सब्टेंबर और अक्टोबर में कहलो आदा अक्टोबर तो काफ़ी अच्छी तीज़ी दिखाई है इसने चांदार अच्छी है, यह खराब नहीं है अभी थोड़ा सा करेक्शन वाला माहौल है और जैसे की नतीजे आए है इनके उतने भी खराब नहीं है, बातचित करेंगे उस रिजल्ट के बारे में, तो यहाँ पर नंबर्स की तरफ चले, तो यह जो क्वाटर में 5,417 क्रोड की थी, तो इंक्रीज आया है क्वाटर ओं क्वाटर, और पिछले साल के क्वाटर में 4,317 क्रोड था, तो उसके मुकाब्र तो और अच्छी तेज़ी आई है, तो कह सकते हैं कि पिछले साल से compare करो पिछले quarter से compare करो revenue में growth है और अच्छा growth है और अगर हम profit के बात करें तो अच्छी बात यह है कि profit में भी शानदार growth आया है इस बार तकरीबन तकरीबन 919-920 करोड रुपए का profit हुआ है जो इससे पहले के quarter में 880 करोड के आसपास का था और पिछले साल इस तो शानदार growth है यहाँ पर शानदार growth है और एक अच्छी बात है कि growth यहाँ पर lot रही है और इतना ही नहीं assets quality में भी इनका improvement आया है यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो NPA है na gross NPA जो है gross NPA इस बार 2.19% का है जो इससे पहले के quarter में 2.28% का था मतलब बहतरीन सुदार है और पिछले साल तो बगया 3.40% था उसके मुकाबर तो बहुत अच्छा है यहाँ पर इवरिंक का जो net NPA है वहाँ पर भी अच्छा सुदार आया है 0.23% का है जो इससे पहले के quarter में 0.24% का था और पिछले साल 0.68% का था तो देखा जाए तो net NPA gross NPA में सुदार जो है वो पिछले साल यह 12-13 के आसपास का था तो उसके मुकाबर तो अच्छा margin यहाँ पर देरे-देरे हो रहा है और अच्छी बात है कि लगातर quarter on quarter यहाँ पर improvement आया है quarter on quarter लगातर growth हाई है और यह एक better चीज है यहाँ पर अगर बात करिये तो mid cap bank है यह और इनका जो market cap है वो 33,000 क परोर से भी जादा का है तीजी definitely पिछले तीन महीनों में बहुत बड़ी रफता रहा है लेकिन फिर भी इसका जो peer ratio वो तकरीबन 11 का है जो कि average industry से कम ही है तो सस्ता है उतना महंगा आप इसको नहीं किया सकते हैं और जहां तक बात करे dividend की तो pay कर रहा है इस साल 1.30 पैसे का pay कर रहा है तो को तीन महीने पहले ये share जो था वो 27 रुपए का था ठीक है और 27 रुपए का share अगर आपको 1.30 पैसे का dividend pay करे तो वो अच्छा dividend माना जाता है खराब नहीं होता बहतरीन dividend माना जाता है और अगले साल dividend और जादा pay करेगा क्योंकि तब तक share price में भी उतनी हाई रुपए का dividend pay करना शुरू कर दे जहां तक बात है इनके numbers की तो वो हमने बातचित कर ही लिए लगातर growth यहाँ पर देखने को मिल रहा है अगर बात करें share holding के तो बड़ा जो game है वो यहीं पर छुपा है और यह बहुत जल्दी हो सकता है आग देखे जो government की holding की 90.97% की holding थी मार्च में government में जून में उसको बेचा और 86.46 पर लेकर आए ठीक है अभी भी September में 86.46 ही है अभी एक दो quarter थे तो government अपनी holding को बेचेंगे नहीं लेकिन इस एक दो quarter में government यह ज़रूर कोशिश करेगी कि इस bank का share और उपर की तरफ जाए ताकि और अपनी holding को कम के holding pattern है पब्लिक का पहले 6.43% की holding थे अभी 7.76 है एफाइल्स ने बिक्वाली करी है यहाँ पर 0.68 से घटा कर 0.59 पर आए लेकिन वही एफाइल्स ने मार्च में जून में बड़ी खरीदारी भी करी थी यहाँ पर अगर देखो DL की मैं बात करू तो DL में mutual fund खरीद रहे हैं लगातर खरीद रहे हैं 0.23 से बढ़कर 0.38 पर आए फिर 0.53 पर आए तो यहाँ पर mutual fund लगातर भाई कर रहा है हाला कि insurance ने पहले खरीदारी गरी 5.45 पर आगए 3.08 से अभी last quarter में 4.64 पर आए ज़रूर है तेकि overall मुझे यह bank खराब नहीं लगता है और जिस तरीके से definitely NPA मे सुधार आया है यह बहुत अच्छी बात है अने वाला डेड़ दो साल में मानता हूं कि अच्छा रहेगा इस bank के लिए उसके बाद जो NPA का खत्रा है जिस तरीके से नए नए लोन बाटे गए हैं कुछ ऐसे लोन भी है जो जिसको recover करना मुश्किल होगा आने वाले टाइम में अगर market condition सही नहीं रही तो लेकिन मुझे रहता है कि अभी भी उतना भी महंगा मैं इसको नहीं मानता हूं 50 रुपए के नीचे जब तक bank of महराष्टा का share है बायोन डिप्स के जो है मौके है वो यहाँ पर बनते हुए नजर आ सकते हैं यह मेरा मानना है और मैं अभी भ का दाव यहाँ पर आप खेल सकते हैं 60-70 रुपए के लेवल आपको दिखाएगा यह लॉंग टम के मैं बात करूं शौर्ट टम में नहीं शौर्ट टम में अभी भी थोड़े बहुत ups and downs है वह यहाँ पर देखने को मिलेंगे जरूर लेकिन लॉंग टम का outlook मुझे यहाँ positive लगता है हाँ एक चीज़ याद रखे रिजल्ट के बाद तीजी आई यहाँ पर ठीक है हो सबता है कि कल्वी तीजी बने कुछ दिन की तीजी है लेकिन उसके बाद एक correction भी आएगा हो सबता है कि यहाँ से यह 50 पर जाए लेकिन उसके बाद एक correction दिखाएगा जो इसको लेकर भी जाएगा नीचे की तरफ तो यह होगा जिगजग ओला graph इसका रहेगा लेकिन long term का outlook जैसे कि मैंने कहा कि positive लग रहा है buy on dips के मौके जो है वो यहाँ पर ढूंडने चाहिए लेकिन आपका नजरिया long term का होना चाहिए short term का नहीं यह मेरा मानना है इसके अलावा analysis के बैतरीन feature से यहाँ पर जिनमें से कि जो बड़े बड़े investor से वो क्या खरीद रहे हैं उनका पूरा portfolio आपको यहाँ पर मिल जागा वो भी quarter on quarter update के साथ यह वही लोग है जो बादर में बड़ा game खेलते हैं यह वही लोग है जिनके portfolio में कई सारे small cap और mid cap आपको मिल जाएंगे इतना ही नहीं एक और feature भी है वह है stock research report जो बड़े बड़े brokerage houses होते हैं जो बड़े बड़े fund house होते हैं वो अपनी report publish करते हैं किसी stock में buy और sell को लेकर भी और क्यों उन्होंने किसी shares को खरीदारी करने के लिए बोला है उसकी पूरी reports भी वो publish करते हैं तो और अगर आप चा क्योंगा पसंद हो तो like करें शाय करें चैनल बगरा पहले बार हैं तो please subscribe करें और bank of maharashtra के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे comment में लिखके बता सकते हैं इसके अलावा जो results कैसे आए हैं सरकारी bank में कौन सा bank आपको पसंद है वो भी मुझे comment में लिखके जरू बदाएएगा थैंक यू